इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गर्मियों के मौसम में आपको हाइडरिट रखने के लिए और तरो ताज़ा और ताज़गी से भरपूर रखने वाली ड्रिंक जो की बनी है गोंद कतीरे से जी हाँ दोस्तो तो अचा के लिए कई तरह से पायदे मंद है यह गोंद कतीरे से बनी ड्रिंक एक्सपर्ट के अनुसार आपको बता दे की गर्मियों के मौसम में जिस तरह लोग हाइडरिटिंग और अपने आपको रिफ्रेशिंग रखने के लिए तरह तरह की ड्रिंक्स प नहीं रह सकती और धीरे धीरे आप क्यों इम्मिनिटी के तौर पर वीकने सी हासिल होगी तो क्यों न हम कुछ ऐसे पर बनने वाले ड्रिंक्स तयार करें जिससे आपको गर्मी में ही रिफ्रेशिंग मोट मिल जाए आईए जानते हैं कि कैसे बनाएंगे गौन कतीरा ड्रिं चियाड सीट्स को एक से दो चमच लेने के पाद कम से कम 15 मिनिट के लिए भिगोकर रख दे अब आम की प्यूरी बना ले अब इन सामगरियों की वन बाई वन लेयर तयार करें सबसे पहले एक गिलास में गोन कतीरा निकाले इसके उपर चियाड सीट्स के पीच रखें और पिर आम की प्यूरी मिलाए अब आपको इसके उपर थोड़ा सा ताजा मिल्क याने मलाई दार दूद ढलना होगा इसके बाद आपका रिफ्रेशिंग गोन कतीरा ड्रेंक तयार है अब आप सोच रहे होंगे कि तवचा के लिए या किस तरह फायदे मंद है तो आपको बता दे कि गोन कतीरा ड्रेंक पीना तो अच्छा के लिए काफी फायदे मंद होगा इसे पीने से तो अच्छा पर नैच्रल ग्लू आता है साथी तो अच्छा जमकदार भी बनती है इसे पीने से आपको फ्री रैडिकल्स से भी चुटकारा मिलने के साथ जहरे की दाग धब्ब उसे भी चुटकारा मिलता है इस ड्रिंग को पीने से विटामिन सी मिलता है और इतना ही नहीं एकने और पिग्मेंटेशन इसे समस्याएं भी कम होती है गोन कतीरा ड्रेंक पीने के फायदे गोन कतीरा ड्रेंक पीने से शरीर में पानी की कमे नहीं होती है और शरीर को अंद बता दे कि इस ट्रिंग को पीने से पाचन तंत्र बहतर होता है और गैस अपच जैसी समस्यां भी कम होती है इस ट्रिंग को पीने से दिमाग और शरीर भी धंडा रहता है अगर आपके बच्चे भी घर में जित कर रहे हैं तो उन्हें इसकी बजाए इन्हें कोल्रिंग्स की बच्चाए या गोन कतीरे से बना हुआ ड्रिंक तयार करके जरूर दें आप खुदी देखेंगे कि आपके बच्चे आपसे मांग मांग कर इसे पीना चाहेंगे और आप भी इसे पसंद करेंगे तो दोस्तों एक्सपर्ट के द्वारा पताई गई यह रेसिपी आपको कैस लगी और यह जो घून कतीरा ड्रिंक यूनिक ड्रिंक जो आज मैंने आपके साथ शेयर करा कैसा लगा जरूर से बताएं मिलेंगे नेक्स वीडियो में बहुत ही जल्दी किसी नई जानकारी को लेकर